नमस्कार, मैं archana, dil ki bate by archana इस चैनल पे आपका स्वागत और सबका शुक्रिया जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया, लाइक किया और कमेंट्स किए। आज मैं कुछ अलग टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। कोरोना वायरस जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा के रखा है। अब ये है क्या, उसकी दवाई तो अभी तक या वैक्सीनेशन अभी तक निकला नहीं है। तो एज ए हाउस वाईफ हम अपने घर को, अपने परिवार को किस तरह से संभालें कि ये कोई भी वायरस हो या कोई भी बीमारी हो या आपके घर तक नहीं आ पहुँचे। अब ये जो वायरस है वो चीन में सबसे पहले आया है और गलत मांस खाने की वजह से सुना है कि वो सांप का मांस भी खाते थे। अभी केरला में भी एक बीमार कंफर्म हुआ है जिसको कोरोना वायरस का वो शिकार है। तो अभी हम लोग अपने परिवार को, क्योंकि हमारे बच्चे स्कूल जाएंगे, हस्बैंड काम पे, या अपने बूढ़े माताजी पिताजी हो या सास ससुर जी हो, सबकी जो जिम्मेदारी एक हाउस वाईफ पे होती है। तो छोटी-छोटी चीज़ें जो हम लोग संभालें तो कोई भी बीमारी इतनी जल्दी हमें मतलब हमें नहीं आ सकती। अभी सबसे पहले बात जो मैंने अभी भी यूट्यूब में देखा या डॉक्टर से सुना, तो सबसे पहले जो हमें करना है वो हमारी इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ानी है। ये सभी जो वायरस है या बीमारी है, जब हमारी इम्यून सिस्टम डाउन हो जाती है तो अटैक जल्दी कर देती है। एक डॉक्टर ने बहुत अच्छा उदाहरण दिया है, अगर हम ढाल सामने रखते हैं तो कोई भी पत्थर हमारे तक नहीं आता है। अगर वो ढाल कमज़ोर हो तो छोटा सा छोटा पत्थर भी हमें आ, मतलब लग सकता है। इसी तरह से अगर हमारी इम्यून सिस्टम नाजुक हो या कमज़ोर हो तो छोटी सी छोटी बीमारी या वायरस हमें या हम पर अटैक कर सकता है। तो इससे, इसलिए मैं कहती हूँ कि सबसे पहले हमें एज ए हाउस वाईफ क्या करना है कि इम्यून सिस्टम बढ़ा, बढ़ाने की जो जो चीज़ें हैं वो हमें घर में खाने में रखनी चाहिए। सबसे पहले बोलते हैं कि फाइबर, फाइबर मतलब कोई भी फ्रूट हो, सबसे ज़्यादा अच्छा बोलते हैं जैसे कि एप्पल हो, और इस तरह से फाइबर जिसमें वो चीज़ें हमें सबसे ज़्यादा खा-, खाने में लानी चाहिए। दूसरा गला, गला हम, हम हमको हमेशा गीला रखना चाहिए, सूखा नहीं होने देना चाहिए। इसके लिए पानी तो चाहिए ही, उसके साथ नारियल पानी और जो कि भी जूस है, जैसे कि मौसम्बी, ऐसे कोई भी सिट्रिक जूस ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें, क्योंकि ये बीमारी स्किन का डिसीज़ नहीं है, जो हाथ वाथ भी यूट्यूब में दिखाए दिखाए गए हैं, वो नहीं है। ये बीमारी है रेस्पिरेटरी सिस्टम से लंग्स पे जाती है। तो जब हम खांसते हैं और जब हमें सर्दी होती है तो हमें सावधानी बरतनी चाहिए, मास्क लगाने चाहिए। अभी जो मैंने पढ़ा है, जो मैंने सुना है, वो ऐसा है कि भीड़ में कम से कम जाइए। अगर अभी स्कूल में बच्चे तो जाएंगे ही, या ऑफिस में तो हस्बैंड जाएंगे, या बाहर जाना तो पड़ता है हर एक को। तो जब आते हो तो सबसे पहले सबसे पहले करना है अपने हाथ मिनिमम थर्टी सेकेंड तक साबुन से अच्छी तरह से धोना है। इस तरह से धोना ही धोना है। डॉक्टरों ने कहा है कि आँखें, नाक और मुंह, इस पर कम से कम हाथ लगाइए, क्योंकि ये वायरस है, ये इस यहीं से फैल रहा है। तो हमें ये सब जो अगर प्रिकॉशन ले। और ये दूसरी एक बात अभी मुझे याद आई कि वाइल्ड एनिमल्स से भी दूर रहना है। वैसे हमारे शहरों में तो एनिमल ही नहीं दिखते, तो वाइल्ड की बात दूर रही, लेकिन गाँवों में ये अगर नज़दीक जंगल हो या कुछ हो तो ज़रा सावधानी बरते। और ये जो तीन चीज़ें हैं जो हम हाउस वाईफ कर सकते हैं, जिससे हमारा परिवार इस वायरस से या किसी भी वायरस से सुरक्षित रहे। हाथ धोने चाहिए बाहर से आने के बाद, और गला हमेशा गीला रखना चाहिए, मतलब लिक्विड सेवन करना चाहिए। और हमारे घर के हर एक सदस्य को उनकी इम्यून सिस्टम बढ़ाने की जो तरकीबें हैं वो आजमानी चाहिए। बस ये तीनों अगर हम हमेशा के लिए इस्तेमाल करें या हमारे दैनंदिन रोज़गार में, जीवन में लाएं, तो किसी भी चीज़ से हम मतलब ये बीमारी से हम बच सकते हैं। जल्दी हमारे पास नहीं आ सकती, इसकी गारंटी तो नक्की है। नमस्कार।